नमस्ते, मैं रफ़ीक सुलेमान हूं और आप cloud Simplified देख रहे हैं। नमस्ते सभी को और Cloud Practitioner एक्सप्रेस के एक और पाठ में आपका स्वागत है। और इस पाठ में हम बताएंगे कि मेरे क्षेत्र चयन मानदंड क्या हैं। हम देखेंगे कि aws में कई क्षेत्र हैं और अब मुझे अपना बुनियादी ढांचा तैनात करने के लिए इनमें से किसी एक क्षेत्र को चुनने की ज़रूरत है। तो सवाल यह है कि मेरे पास कितने क्षेत्र हैं, वर्तमान में मेरे पास कौन सा अद्यतन नंबर है। और इस प्रश्न का उत्तर देने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए aws global infrastructure website पर जाएं और जानें कि वर्तमान में हमारे पास कितने क्षेत्रों की अद्यतन संख्या है। चलो देखते हैं। बहुत अच्छा, आइए अब आगे बढ़ें और समझें कि हमारे पास मौजूद क्षेत्रों और az की संख्या के बारे में नवीनतम अपडेट कहाँ है। सबसे अच्छा तरीका यह है कि गूगल पर जाएं और aws global infrastructure की जांच करें। और फिर ये यहाँ पहला लिंक है, मैं इस पहले लिंक पर क्लिक करता हूँ और अब मैं यही समझ सकता हूँ। तो जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं तो वर्तमान में हमारे पास जो नवीनतम संख्या है वह यह है कि aws में 31 क्षेत्र और 99 उपलब्धता क्षेत्र हैं। तो बहुत तेजी से गणित करने पर एक क्षेत्र में न्यूनतम 3 az होते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि 31 को 3 से गुणा करने पर मुझे 93 मिलेगा। तो इसका मतलब यह है कि हमारे पास अन्य क्षेत्र भी हैं जिनके पास केवल 3 से अधिक उपलब्धता क्षेत्र है। ये क्षेत्र कहाँ है, चलो चलें और जांच करें। तो यदि आप यहां इस प्रकार गए तो यह aws के सभी क्षेत्रों का मानचित्र है और हरे रंग में ये उभरते हुए क्षेत्र हैं जहां आप आज जा सकते हैं और अपना बुनियादी ढांचा तैयार कर सकते हैं। और लाल वाले वे क्षेत्र हैं जहां वे जल्द ही आ रहे हैं। और जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास जल्द ही Canada, Israel, Malaysia, New Zealand और थाईलैंड में 5 और aws क्षेत्र आने वाले हैं। इसलिए उदाहरण के लिए मुझे जाकर इस क्षेत्र की जांच करने दीजिए। और जैसा कि मैंने बताया यह यूएस ईस्ट वाला है और जैसा कि आप देख सकते हैं इसे 2006 में लॉन्च किया गया था और यदि आपको याद हो तो यह लॉन्च होने वाला पहला क्षेत्र था। और क्या इस क्षेत्र के अंदर हमारे पास 6 उपलब्धता क्षेत्र हैं। ये aws का सबसे बड़ा क्षेत्र है और हमारे यहाँ 6 उपलब्धता क्षेत्र हैं। लेकिन उदाहरण के लिए अन्य क्षेत्र इसे पसंद करते हैं। उदाहरण के लिए ओहियो में हमारे पास 3 उपलब्धता क्षेत्र हैं।
एक और उदाहरण के लिए, यहाँ सियोल में इसे 2016 में लॉन्च किया गया था और इसमें उदाहरण के लिए चार उपलब्धता क्षेत्र हैं, इसलिए यह पेज बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। यदि आप जानना चाहते हैं कि AWS के पास वर्तमान में कितने क्षेत्र हैं, कितने उपलब्धता क्षेत्र हैं, इससे संबंधित नवीनतम अपडेट क्या है। और एक और बहुत महत्वपूर्ण अवधारणा हम इसे अगले पाठ में देखने जा रहे हैं, जिसे हम उपस्थिति का बिंदु कहते हैं या जिसे हम किनारे के स्थान कहते हैं। अब यह देखने के बाद कि मैं AWS क्षेत्रों की नवीनतम संख्या कैसे जान सकता हूं, आइए अब देखें कि AWS के कई क्षेत्रों में से किसी एक को चुनने के लिए क्या मानदंड है। और पहला मानदंड जिसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं उसे हम अनुपालन और डेटा विनियम कहते हैं, और ये बहुत महत्वपूर्ण है। यदि आपको पिछले पाठ से याद है, जब हमने क्षेत्रों और az को समझाया था तो हमने उल्लेख किया था कि परिभाषा के अनुसार एक क्षेत्र एक देश के अंदर है, और जिसे हम डेटा रेजिडेंसी कहते हैं उसके लिए यह बहुत बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि कुछ संगठन, विशेष रूप से सार्वजनिक क्षेत्र और सरकारी संगठन, उनके पास एक जनादेश है कि उनका डेटा देश के अंदर होना चाहिए। इसलिए यदि यह मामला है तो आपको इस देश के अंदर के किसी क्षेत्र को चुनना होगा, और यही पहला मापदंड है। दूसरा, मुझे ऐसा क्षेत्र चुनना होगा जो मेरे ग्राहकों के करीब हो। क्यों? बहुत कम विलंबता और विलंब के लिए, और मेरे ग्राहकों को बहुत अच्छा ग्राहक अनुभव प्राप्त करने के लिए। तो दूसरा मानदंड, मैं एक ऐसा क्षेत्र चुनना चाहता हूं जो मेरे उपयोगकर्ताओं से निकटता रखता हो, जो मेरे उपयोगकर्ताओं के करीब हो, और वह नंबर दो है। नंबर तीन, और यह दिलचस्प है, सेवाओं की उपलब्धता। तो देखने वाला कोई कह सकता है, क्या इसका मतलब यह है कि हमारे पास सभी क्षेत्रों में सभी सेवाएँ उपलब्ध नहीं हैं? और जवाब है हाँ। विशेष रूप से उदाहरण के लिए नए लॉन्च किए गए क्षेत्रों पर आपको शायद यह न लगे कि हमारे पास इस क्षेत्र के अंदर अभी तक सभी सेवाएँ उपलब्ध हैं, और इसीलिए यदि आप अपने बुनियादी ढांचे या अपने डिजाइन को किसी एक क्षेत्र में तैनात कर रहे हैं तो कृपया ऐसा करने से पहले सुनिश्चित करें कि आपके डिजाइन में शामिल की गई सभी सेवाएँ इस क्षेत्र के अंदर पहले से ही सक्रिय हैं। और अंतिम मानदंड लागत है। उदाहरण के लिए, यदि मुझे कोई आपत्ति ना हो किसी भी क्षेत्र में अपना बुनियादी ढांचा स्थापित करना, फिर एक और मानदंड, यह लागत एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में भिन्न होती है। और फिर उत्तर हाँ है, सभी क्षेत्रों में लागत समान नहीं है। तो यह आपका आखिरी मानदंड हो सकता है जहाँ आपको जाकर जांचना होगा कि मेरी सेवाओं की कीमत क्या है। इसलिए यदि आपके पास पिछले चयन मानदंड नहीं है तो शायद आपको जाने की आवश्यकता होगी और आप अपना बुनियादी ढांचा तैनात करेंगे।
उदाहरण के लिए सबसे अधिक लागत प्रभावी क्षेत्र। और इसके साथ ही हम इस पाठ के अंत पर आते हैं। मुझे आशा है कि अब यह स्पष्ट हो गया है। हम AWS के पास मौजूद अनेक AWS क्षेत्रों में से कैसे चयन कर सकते हैं। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और अगले वीडियो में मिलते हैं।